तो कैसे हैं सिक्सर के चाहने वाले, विकेट के मतवाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज के इस वीडियो हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान सुपर लीग 2023 मैच नंबर 17। अगर हम इस मैच की बात करें तो Peshawar Zalmi versus Karachi Kings के बीच में खेला जाएगा, जो अभी तीन चार दिन या एक हफ्ते पहले इनके बीच में एक मैच खेला गया था। आई थिंक पीएसएल का वो दूसरा मैच था और दूसरे मैच में कराची किंग्स बस दो रनों से हारा था। किससे? पेशावर जालमी ने। मतलब जीत के बिल्कुल करीब आ गया था, जीत लिया था, लेकिन पेशावर जालमी कहता अल्लाह जीत मुझे दे दे। इनकी हलक से जीत छीन के लेके आ जाता है जालमियों की तरह। कौन? पेशावर जालमी। लेकिन वो जो मैच था ना काफी घूमा था, क्योंकि शुरुआत जो हुई थी पेशावर जालमी की शुरू में उतनी अच्छी ना हुई थी। उसके बाद ताबड़तोड़ बल्लेबाजी होती है बाबर आजम और टॉम कोहलर कोडमोर की वजह से 198 का या 199 का स्कोर होता है। जब कराची किंग्स शुरुआत करने आता है तो 40-45 रन पे चार विकेट गिरा देता है। लगता है कराची किंग्स एक तरफा हारेगा, लेकिन उसके बाद शोएब मलिक और इमाद वसीम की जबरदस्त पारी आती है। उस पारी के बदौलत बिल्कुल जीत के दहलीज पे खड़ा था कराची किंग्स, लेकिन आखिरी के दो ओवर जो पेशावर जालमी होती बढ़िया फेंकती है और दो रनों से एक क्लोज लड़ाई में दो रनों से पेशावर जालमी ने कराची किंग्स को हरा दिया। बोला हम जालिम हैं, तुमको किंग कैसे बनने देंगे। तो कराची किंग्स बोले हाँ यार बड़ी बेइज्जती कर दी, मतलब जीता मैच हार गए, तो अभी ना पलटवार करने की बारी है। तो पेशावर जालमी बोलेगा ना जी हम तो फिर से करेंगे मैदान फतेह। वैसे अगर हम बात करें आखिरी के कुछ मैचों में ना जो पेशावर जालमी की टीम है या ओवरऑल रिकॉर्ड्स की माने तो जो जालमी की टीम है ना किंग्स को कभी किंग्स बनने ही ना दिया, हमेशा इनको मैचेस हराए। कैसे हराए चलो मैं आपको हेड टू हेड आंकड़े दिखाता हूं, फिर आपको समझ में भी आ जाएगा। तो अभी तक इनके बीच में 18 मैच खेला गया, जिसमें से पेशावर जालमी ने 13 मैच जीता और कराची किंग्स सिर्फ 5 मैच जीत पाया। यानी हमेशा कराची किंग्स पेशावर जालमी के सामने फिसड्डी ही साबित होता है। और भाई लोग जो मैच है ना पिंडी क्लब ग्राउंड रावलपिंडी में खेला जाएगा। वैसे यहाँ पे एक स्टेडियम और है रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम, पता नहीं दोनों अलग है या सेम है। अगर ये नया स्टेडियम है तो यहाँ पे दोनों टीमें पहली बार आमने सामने होगी। अगर रावलपिंडी में मैच होगा तो वहाँ पे इन दोनों टीमों के बीच में एक मैच खेला गया जिसे कराची ने अपने नाम पे किया। थोड़ा सा कंफ्यूजन है, तो आप ऐसा करना ना डिस्क्रिप्शन में जाना, वहाँ पे टेलीग्राम की लिंक मिलेगी, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। जो भी फाइनल चीज़ होगी मैच स्टार्ट होने के दो तीन घंटे पहले आपको मेरे टेलीग्राम पर मिल जाएगी। और वैसे भी जिन लोगों ने मेरा टेलीग्राम ज्वाइन किया वो काफ़ी ज़्यादा फायदे में, काफ़ी ज़्यादा मज़े में है। अगर आपको भी सभी मैचों में फ़ायदे में रहना तो मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली टेलीग्राम चैनल बना लेंगे, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। मार्च के महीने में इनके बीच में छह मैच खेला गया, जिसमें से चार मैच जीता पेशावर जालमी ने और दो मैच जीता कराची किंग्स ने। यानी मार्च के महीने में जो पेशावर की टीम होती है किंग्स के ऊपर बढ़िया परफॉर्मेंस करती है। वेडनेसडे के दिन इनके बीच में तीन मैच खेला गया, दो मैच पेशावर ने जीता, एक मैच जीता कराची ने। और लास्ट फाइव मुकाबले की बात करें तो पांच के पांचों ही मैच पेशावर जालमी ने कराची किंग्स को हरा डाला। और तेरी भाई साहब यहाँ पे एक डायलॉग सुना होगा ना आपने, वक्त बदल डाले जज्बात बदल डाले। ये खेल रहे हैं तो जो कराची किंग्स की टीम होती है ना, वो यही कह रही कि यार पेशावर जालमी ने हमें इतना मारा, इतना पीटा, यार लगातार पांच मैच कौन हराता है? तो पेशावर जालमी कह रहा हम हराते हैं। किसको हराते हैं? कराची किंग्स को हराते हैं। तो पेशावर जालमी सोचेगा ना फिर से ऐसे परफॉर्मेंस दोहराते हो, करते हैं मैदान फतेह। लेकिन कराची किंग्स बोलेगा अगर अब हारेंगे तो लोग यही बोलेंगे कि भैया आप ना पेशावर जालमी से मैच वैच खेलना छोड़ दो, तो कुछ तो अलग करना पड़ेगा। तो क्या कराची किंग्स अलग कर पाएगा या पेशावर जालमी बोलेगा तुम्हारी बस की बात नहीं है, चलो एनालिसिस करते हैं फिर जानते हैं। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता मैं कोई हीरो कोई सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अपने भाई का सपोर्ट आप ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी, कोई भी ना आएगा। करना क्या, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। तो भाई लोग ये जो मैच है वेडनेसडे 1st मार्च इंडिया टाइम अनुसार 7:30 PM से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हो। यह मुकाबला खेला जाएगा पिंडी क्लब ग्राउंड रावलपिंडी में। वैसे यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन है, अगर पिंडी क्लब ग्राउंड रावलपिंडी नया मैदान है तो यहाँ पे पीएसएल का या टी ट्वेंटी का पहली बार मैच खेला जाएगा और एवरेज स्कोर होगा 175, 175 के आसपास का एवरेज स्कोर है। बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 65 से 80 मीटर की यहाँ की बाउंड्री लेंथ है। तो यहाँ पे आपको ना थोड़ा सा रन बनते हुए दिखेंगे। क्यों बनते हुए दिखेंगे? क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना वो थोड़ा सा फ्लैट है। शुरू में जब बॉल थोड़ा सा पुराना हो जाता है या दो तीन मैच यहाँ की पिच पे खेले जा चुके होते हैं, जब पिच थोड़ा सा यूज होता है तो उस कंडीशन में थोड़ा सा जो स्पिनर्स गेंदबाज है उनको हेल्प करता नहीं, तो यहाँ पे थोड़ा सा पिटाई होती रहती है। तो यहाँ पे भी आपको थोड़ा सा हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकते हैं। मतलब 167 के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 183, 183 प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 167 से 183 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना जो मामला है ना वो बराबरी का चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। तो इससे आपको लग गया ना कि ये जो मैच है यहाँ के मैदान पे वो हाई स्कोरिंग मैच हो सकता है। हाई स्कोरिंग मतलब आज के मैच में पावर प्ले में आपको 47 से 52 के बीच में स्कोर देखने को मिल सकता है। 20 ओवर स्कोर की बात करें तो 170 से 185 के बीच में देखने को मिल सकता है। लेकिन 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 एक यहाँ पे और है रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम। अब मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रही है क्योंकि मैंने काफ़ी इधर उधर सर्च भी किया तो कहीं अलग दिखा रहा है, कहीं सेम स्टेडियम दिखा रहा है। अगर सेम स्टेडियम होगा तो यहाँ पे पीएसएल के सात मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें से दो मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, पांच मैच में क्या हुआ टारगेट चेज। अगर वही मैदान होगा तो मतलब ज़्यादा मैचों में टारगेट चेज होता है। क्यों होता है? क्योंकि पिच तो बैटिंग के लिए बढ़िया है जो कि दोनों टीमों के लिए होती है, लेकिन सेकंड इनिंग में ड्यू आ जाती है। जब ड्यू आ जाती है तो आप सबको पता है जो बॉल होता है स्किड करके बैट पे काफी ज्यादा अच्छे से आता है, तो बल्लेबाजी और भी ज्यादा आसान हो जाती है। और जो गेंदबाज होते हैं, खास करके जो स्पिनर्स गेंदबाज होते हैं, उनको ग्रिप बनाने में और भी चीज़ें करने में, सीम पकड़ने में थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो लाइन लेंथ भी थोड़ा सा बिगड़ जाता है, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा चेस ज़्यादा होते हैं। बाकी एवरेज स्कोर की वो सारी चीज़ें बात करें तो सेम है, मतलब बाउंड्री लेंथ भी सेम है, तो मुझे लगता है सेम मैदान भी है। वैसे बाकी अगर हम यहाँ पे बाउंड्री लेंथ की बात करें, एवरेज स्कोर की बात करें, सारी चीज़ें की बात करें, कंडीशन की बात करें, तो बिल्कुल सेम है। मुझे लग रहा है सेम स्टेडियम भी है, बस थोड़ा सा अपग्रेड करके नाम बदला गया है। वैसे अभी अभी मैं श्योर नहीं हूँ। वैसे मैं अभी ये वीडियो बनाने के बाद काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करूँगा, इसके बारे में रिसर्च करने के बाद Telegram पर अपडेट कर दूंगा कि क्या पिंडी क्लब ग्राउंड रावलपिंडी अलग है या फिर रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम बिल्कुल सेम है दोनों। ये मैंने अपने Telegram पे बता दूंगा, तो मेरा Telegram जरूर ज्वाइन करें। वैसे भी जिन लोगों ने Telegram ज्वाइन किया वो बहुत ही फायदे में है। अगर आप भी सभी मैचों में फायदे में रहना चाहते हैं तो मेरा Telegram जरूर ज्वाइन करें। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लेके, तो इधर उधर और कैसे ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करना है। तो अब हम यहाँ पे जानते हैं दोनों टीमों में ऐसी कौन सी टीम है जो यहाँ के मैदान पे बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी, जो मैच होगा उसे उड़ाकर ले जाएगी। सबसे पहले हम बात करते हैं Peshawar Zalmi की, जिन्होंने पांच मैच खेला, दो जीते तीन हारे, इनके चार पॉइंट्स है। अगर ये मैच हारे ना तो जो कराची किंग्स की टीम है ना, इनको और भी पीछे धकेल देगी। तो ये कराची किंग्स से किसी भी तरह मैच को हारना नहीं चाहते, बस जीत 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 जीतना चाहते। किससे? कराची किंग्स से। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें, आई थिंक एक चेंज हो सकता है, साद मसूद की जगह पे उस्मान कादिर की वापसी हो सकती है। बाकी की जो टीम है मुझे लगता है बिल्कुल सेम रहने वाले। बल्लेबाजी की बात करें तो बाबर आजम, टॉम कोहलर कैडमोर, सैम अयूब और मोहम्मद हैरिस, ये चारों काफी ज्यादा जबरदस्त बल्लेबाजी कर रहे हैं। लेकिन रोवमैन पॉवेल की बात करें, भनुका राजापक्सा की बात करें, जिस तरह से नाम है, नाम के अकॉर्डिंग बल्लेबाजी ना कर पाए। मतलब शुरुआत अच्छी होती है लेकिन फिनिश अच्छा नहीं हो रहा है। बाकी गेंदबाजी की बात करें, अगर हम यहाँ पे रियाज साहब की बात करें तो रियाज साहब एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, उस एक्सपीरियंस का फायदा उठाते हैं, विकेट भी निकालते हैं, लेकिन रन भी लुटाते हैं, रन भी काफ़ी ज़्यादा लुटाते हैं ये। बाकी जो इनका लेग ही है, एक अच्छा लेग स्पिनर मिल नहीं रहा है, कभी उस्मान कादिर को खिलाते हैं, कभी कभी सुफियान मुकीम को खिलाते हैं, कभी साद मसूद को खिलाते हैं, लेकिन कोई भी स्पिनर अभी तक अच्छी गेंदबाजी ना कर पाया। बाकी तेज गेंदबाजी की बात करें, सलमान साद किसी मैच में बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, किसी मैच में पिट जाते हैं। अरशद इकबाल की बात करें तो इनकी भी वही कहानी, किसी मैच में बढ़िया गेंदबाजी करते हैं, किसी मैच में पिट जाती है। यानी जो Peshawar Zalmi की बल्लेबाजी है वो तो जालिमों की तरह परफॉर्मेंस करती है। सामने वाले गेंदबाजी लाइनअप को कहते हैं हम तो जालिम है, जालिमों की तरह खेलेंगे, लेकिन जो इनकी गेंदबाजी है ना वो कहते हैं हम तो मोहब्बत वाले हैं, हम तो बस रन लुटाने आए। तो मतलब जो इनकी गेंदबाजी है वो स्ट्रगल करती नजर आ रही किसकी, Peshawar Zalmi की। लेकिन बल्लेबाजी की बात करें तो काफी सुपर डुपर नजर आ रही है। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ पे कराची किंग्स की बात करें तो इन्होंने छह मैच खेला, दो जीते चार हारे, इनके चार पॉइंट से। अगर हम यहाँ पे कराची किंग्स की बात करें तो आई थिंक इनके खेमे में बस एक हार होनी चाहिए, पांच जीत होनी चाहिए। कैसे? क्योंकि Peshawar Zalmi एक दो रन से हारे थे, एक क्वेटा ग्लेडिएटर से तीन चार रनों से हारे थे, एक मैच और था जो जिसको ये एक रन से हारे थे। मतलब जीत के करीब आके मैच ना जीत पा रहे थे। मतलब शुरुआत इनकी अच्छी हो रही, फिनिश अच्छा ना कर पा रहे। कैसे? सबसे पहले हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो जेम्स विंस की जगह पे एडम रोसिंगटन आपको खेलते नजर आ सकते हैं, क्योंकि जेम्स विंस गए कहां पे गए, बांग्लादेश गए, बांग्लादेश के सामने ओडीआई खेलने, इंग्लैंड की टीम को ज्वाइन कर लिया। ओपनिंग जोड़ी की बात करें, जेम्स विंस बहुत अच्छी शुरुआत कर रहे थे, अब वो चले गए। मैथ्यू वेड की बात करें तो मैथ्यू वेड भी जेम्स विंस का बढ़िया साथ दे रहे थे, लेकिन एडम रोसिंगटन की बात करें तो जो अभी एस ए टी ट्वेंटी खेला गया था ना, लौने ने क्या दमखम वाली पारी खेली थी, मतलब बहुत ही जबरदस्त बल्लेबाजी करी थी। अगर वैसी बल्लेबाजी करेंगे तो कराची के लिए बढ़िया ही होगा। वैसे करेंगे जब, क्योंकि ऐसे साउथ अफ्रीका के मैदान पे जहाँ पे थोड़ा सा स्लो पिच थे वहाँ पे बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे थे एडम रोसिंगटन, तो यहाँ पे सपाट पिच पे तो बल्ला इनका चल ही सकता है। बाकी जो बीच के इनके बल्लेबाज है ना वो कभी चलते कभी ना चलते। जैसे हैदर अली की बात करें तो वो तो काफी ज्यादा परेशान करते कराची किंग्स की टीम को, अच्छा किया उनको बाहर करके तैयब ताहिर को लाया। तैयब ताहिर ने पहले मैच में बढ़िया पारी खेली, संभाल के रखा टीम को। बाकी का हम यहाँ पे शोएब मलिक की बात करें तो शोएब मलिक की कहानी ऐसी चल रही है, एक मैच में चलते हैं एक मैच में ना चलते हैं। इमाद वसीम की बात करते हैं, इमाद वसीम क्या जबरदस्त बल्लेबाजी कर रहे हैं भाई साहब। गेंदबाजी तो बढ़िया करते हैं वो तो सबको पता, किसी को पता नहीं जरूरत ना है, लेकिन इस पीएसएल में बल्लेबाजी भी काफी ज्यादा बढ़िया कर रहे हैं। बाकी जरूरत पड़ने पे बेन कटिंग, इरफान जितनी जरूरत होती है उतनी बल्लेबाजी कर जाते हैं, लेकिन आउटस्टैंडिंग नहीं कर पाते थे। मतलब इनकी जो बल्लेबाजी है ना वो आधी अधूरी कहानी सी, मतलब एक मैच में दो तीन बल्लेबाज अच्छा करेंगे, दो तीन बल्लेबाज अच्छा ना कर पाते, इसीलिए जो जीता मैच था ना उसको हार गए, मतलब जीत की दहलीज पे पहुंच के मैच ना जीत पाए। तो बल्लेबाजी ने कहीं ना कहीं थोड़ा सा निराश किया। बाकी गेंदबाजी की बात करें तो थोड़ा सा ये चोट से परेशान है, क्योंकि पहले उसामा मीर चोट से बाहर हुए, अभी आमिर मोहम्मद आमिर भी चोट लगी है, मे भी इस मैच में फिट भी हो सकते हैं, लेकिन फिफ्टी फिफ्टी है, फिट होंगे या नहीं होंगे वो तो बाद में पता चलेगा। बाद में क्या पता चलेगा, मैच स्टार्ट होने के दो तीन घंटे पहले मैं आपको बता दूंगा कहाँ पे, मेरे Telegram पे, तो Telegram जरूर ज्वाइन करें। आप बोलो कि बार बार क्यों बोल रहे हैं, कि बोलना पड़ता है ना, जिससे आप ए टू जेड सभी चीज़ों से अपडेट रहो। तो Telegram जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया बहुत ही फायदा है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहीं से ज्वाइन करना, कहीं और से नहीं ज्वाइन करना। तो हमने बल्लेबाजी बात कर ली, कभी खुशी कभी गम है किसकी, कराची किंग्स की। लेकिन गेंदबाजी की बात करें, अगर हम यहाँ पे गेंदबाजी की बात करें, मैं मानता हूँ जो चोट से प्लेयर बाहर हुए आमिर और उसामा में, फिर भी इनकी गेंदबाजी बढ़िया दिख रही है। क्योंकि यहाँ पे अगर हम बात करें पिछले मैच में तबरेज शम्सी को खिलाया गया, तबरेज शम्सी ने जबरदस्त गेंदबाजी करी, वन मैन आर्मी की तरह गेंदबाजी करने आए और जबरदस्त गेंदबाजी करी। और पिछले मैच में शोएब मलिक भाई साहब को, मतलब मलिक साहब ने गेंदबाजी करी, अपने एक्सपीरियंस का फायदा उठाया, रिजवान जैसे बड़े बल्लेबाजों को आउट करके मैच को अपने झोली में डाला। इमाद वसीम हमेशा से बढ़िया गेंदबाजी करते हैं। इमरान ताहिर को भी जब जब मौका मिलता अपने एक्सपीरियंस का फायदा उठाते हैं, विकेट निकालते। जो तेज गेंदबाजी है ना, आमिर यामीन, आमिर यामीन बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं और आकिफ जावेद भी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं। तो तेज गेंदबाजी चोट लगने के बाद, प्लेयर बाहर होने के बाद हम कह सकते हैं जो कराची की गेंदबाजी ना बहुत ज्यादा खराब ना हुई। हाँ, एक आता गेंदबाज ऐसा होता है हर दिन जो थोड़ा सा पिट जाता है, लेकिन फिर भी गेंदबाजी इनकी सही नजर आ रही है। किसकी, कराची किंग्स की। और भाई लोग अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स मैच के बिहाफ पे कंपेरिजन करें तो जो Peshawar Zalmi की टीम है अपने लास्ट के सिक्स मैच में बस दो मैच जीता, चार मैच हारे, मतलब जो इनकी दुर्दशा है ना वो भाई साहब बहुत ज्यादा अच्छी नहीं चल रही। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 168, एक सौ अड़सठ रनों का, एक सौ अड़सठ का बल्लेबाजी एवरेज हम ठीक ठाक कह सकते हैं, लेकिन जबरदस्त या खतरनाक नहीं कह सकते। गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो nine point six eight, nine point six eight जो गेंदबाजी एवरेज होता है भाई साहब ये काफी ज्यादा महंगा होता है, यानी जो Peshawar Zalmi है ना अपने गेंदबाजों से काफी ज्यादा परेशान है, तभी तो लास्ट के सिक्स मैच में बस दो मैच जीता, चार मैच हार गए। मैं दोस्तों कराची किंग्स की बात करें तो इन्होंने भी अपने लास्ट के सिक्स मैच में बस दो मैच जीता, चार मैच हारे। रिजल्ट से तो लग रहा है इनकी भी दुर्दशा जो है बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है। बल्लेबाजी एवरेज की बात करें 184, एक चौरासी रनों का, एक सौ चौरासी का बल्लेबाजी एवरेज काफी ज्यादा जबरदस्त होता होता है। हाँ जी बिल्कुल जबरदस्त होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 8.72, 8.72 जो गेंदबाजी एवरेज होता है ये भी ठीक ठाक होता है, बहुत ज्यादा खराब नहीं होता। आप बोलोगे यार बल्लेबाजी एवरेज ठीक है, गेंदबाजी एवरेज भी ठीक ठाक है, तो छह में से चार हार कैसे गए, बस दो ही जीते, क्योंकि तीन मैच उसमें से बिल्कुल क्लोज एक दो रन से हारे, जो इनको हारना नहीं था, इसलिए छह में से दो जीत दिख रही है, चार हार दिख रही है किसकी, कराची किंग्स की। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपैरिजन करें तो भले ही रिजल्ट में दोनों टीमें बिल्कुल एक जैसी नजर आ रही है, लेकिन बल्लेबाजी एंड गेंदबाजी एवरेज की बात करें फिलहाल जो अभी की परफॉर्मेंस है उस हिसाब से जो कराची किंग्स की टीम है वो पेशावर जालमी से बेहतर नजर आ रही है। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के चेज और डिफेंड की बात करें, एक दूसरे के सामने कौन चेज करने में बेहतर है, कौन डिफेंड करने में बेहतर है, तो पेशावर जालमी को छह मैच में चेज करने का मौका मिला, कराची के सामने चार में कर लिया, दो में ना कर पाए, यानी जबरदस्त तरीके से पेशावर चेज करता है किसके, कराची के सामने। कराची को बारह मैच में चेज करने का मौका मिला, पेशावर के सामने तीन में कर लिया, नौ में ना कर पाए, यानी जो कराची की टीम है बिल्कुल फिसड्डी साबित होती है पेशावर के सामने चेज करने में। पेशावर जालमी ने जो हाईएस्ट स्कोर चेज किया कराची के सामने 175 175 रन, और कराची ने जो हाईएस्ट स्कोर चेज किया पेशावर के सामने 188 188 रन। पेशावर जालमी को 12 मैच में डिफेंड करने का मौका मिला, नौ में कर लिया, तीन में ना कर पाए, यानी मास्टर है पेशावर जालमी कराची के सामने डिफेंड करने में। और कराची को छह मैच में डिफेंड करने का मौका मिला, पेशावर के सामने दो में कर लिया, चार में न कर पाए, यानी जो कराची की टीम है ना ये डिफेंड करने में भी फिसड्डी साबित होती है किसके, पेशावर के सामने। पेशावर ने जो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड किया कराची के सामने 153 153 रन, और कराची ने जो लोवेस्ट स्कोर डिफेंड किया पेशावर के सामने 174 174 रन। तो भाई लोग जो psl 2023 का मैच नंबर 17 है ना, इसकी हमने सारी एनालिसिस कर डाली। अभी वो जानते हैं जिसका आप कर रहे हो इंतजार, कौन सी टीम है जो मैच कर सकती है अपने नाम। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपका भाई आपके लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता है। और आपको ये भी पता है मैं कोई हीरो कोई सेलिब्रिटी ना हूँ, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर आप भाई का सपोर्ट ना करेंगे, कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी, कोई भी ना आएगा। करना क्या भाई साहब, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। तो सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करें, ये जो मैच है ना वो 50-50, 50 Peshawar Zalmi and 50 Karachi Kings। लेकिन मैं अपनी बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है जो मैच है ना कराची किंग्स अपने नाम पे कर सकता है। भाई लोग आप कमेंट करके जरूर बताएं क्या कराची किंग्स करेगा पलटवार लेकर पिछली सभी हारों का बदला, या पेशावर जालमी करेगा फिर से हर मैदान फतेह। कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी आप मेरा टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करें। क्यों ज्वाइन करें? क्योंकि इस मैच की जो फाइनल prediction होगी वो आपको मेरे टेलीग्राम पे मिलेगी। और जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो काफ़ी फायदे में, काफ़ी ज़्यादा मजे में, तो आप पीछे क्यों, आप भी ज्वाइन करो, फ़ायदा उठाओ। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे काफ़ी ज़्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, इसलिए इधर उधर और किसी ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.